Hi all, welcome back to Ankit Chaudhary Education and आज की क्लास में डिस्कस करने वाले हैं हम ELECTROMAGNETISM के बारे में। यार देखो, ये सुपर इंपॉर्टेंट टॉपिक है ELECTROMAGNETISM। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे ELECTROMAGNETISM मतलब क्या है इसका? कभी भी आप इलेक्ट्रिसिटी की मदद से कहीं भी मैग्नेटिक इफेक्ट या फिर मैग्नेट जैसा बिहेवियर क्रिएट करा दो ना, तो उसे कहते हैं ELECTROMAGNETISM। होल एंड सोल इस टॉपिक का यही मतलब है कि अगर मैं यहाँ पे आपको थोड़ा साइज कम करूँ, okay, with the help of electricity you can create magnetism. अच्छा, कई लोगों को ना मैग्नेटिज्म फील नहीं आता अभी भी, भैया एक्चुअल मैग्नेटिज्म है क्या? मतलब कि चुंबक को कहेंगे या मैग्नेटिक फील्ड को कहेंगे, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कहेंगे, मतलब मैग्नेटिज्म है क्या? देखो, मैग्नेटिज्म का असली में मतलब जो होता है ना, वो ये होता है कि मैग्नेटिक बिहेवियर दिखा पाओ ना, जो भी सब्सटेंस, जो भी ऑब्जेक्ट मैग्नेटिक बिहेवियर दिखा पाता है तो वो केवल और केवल मैग्नेटिज्म की वजह से दिखा पाता है, ठीक है। अगर जैसे रियल वर्ल्ड में कोई इंसान आपसे अटैच्ड है, ठीक है, तो अटैचमेंट जो है वो इसलिए क्योंकि वो आपको पसंद करता है, ठीक है, he cares for you, likes you, ठीक है, तो वो जो केयर है, लाइक है ना, वो रीजन अटैचमेंट का। सिमिलरली अगर कोई मैग्नेटिक बिहेवियर दिखा रहा है, मैं यहाँ पे एम बी लिख देता हूँ, मैग्नेटिक बिहेवियर दिखा रहा है, इसका मतलब है कि वो मैग्नेटिज्म है, ठीक है। तो मैग्नेटिज्म का सिंपल अर्थ ये था जो चैप्टर के स्टार्टिंग में भी गया। खैर, हम अपने टॉपिक पे आते हैं। अगर इलेक्ट्रिसिटी की मदद से कहीं भी आप मैग्नेटिक बिहेवियर शो कर पाओ तो उसे कहते हैं ELECTROMAGNETISM, ठीक है। इसका एक प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशंस भी हैं, अ, जिसको हम समझेंगे, पर एक और लाइन समझ लो मैग्नेटिज्म के बारे में। मान लो एग्जाम्पल के तौर पे, अ, जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल इसको क्लियर करते हैं पहले। और यहाँ पे मेरे पास एक वायर है, ठीक है, ये वायर है करंट कैरिंग वायर। अब अगर इस करंट कैरिंग वायर के इर्द गिर्द मैं मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करा देता हूँ, क्या करा देता हूँ, मैग्नेटिक फील्ड, राइट। तो मैं यार अब ये कहूँगा कि ये करंट कैरिंग वायर ना कह के मैं कह दूँगा इस पर मैग्नेटिज्म डेवलप हो गया है, ठीक है, क्योंकि मैंने इस पे ना वायर में करंट फ्लो कराया, मुझे ऐसा लगना चाहिए कि इसके आसपास इलेक्ट्रिक फील्ड होना चाहिए। हाँ है इलेक्ट्रिक फील्ड, मैं मना नहीं कर रहा इस बात को, लेकिन साथ में मैग्नेटिक फील्ड भी आ गया, तो इस तार पे मैग्नेटिज्म आ गया होगा, तभी मैग्नेटिक फील्ड आया है, ठीक है। और इनके बारे में हम चर्चा पहले भी कर चुके हैं। अब आज एक प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन देख लेते हैं कि ऐसा हो कैसे जाता है, ठीक है। तो समझते हैं इस बात को। देखो, एक सर्किट बनाएँगे, ये है हमारे पास एक सर्किट जिसमें ये पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है, पावर सप्लाई करने के लिए, वोल्टेज देने के लिए, ठीक है। और इस सर्किट को आप कंप्लीट कर दो, ठीक। अगर आप इस सर्किट को ओपन रखते हो, ठीक है, तब तो कुछ नहीं होगा, लेकिन क्लोज कर देते हो, क्लोज का मतलब क्या है, ओपन का मतलब ये है, ठीक है, सर्किट को आपने ओपन रखा हुआ है, ठीक है, ये ओपन सर्किट है, तार में कनेक्शन नहीं है, यहाँ पे आपने ब्रेक कर दिया, बट इसको क्लोज कर दो, इसको क्लोज कर दो मतलब आप इस सर्किट को वैसे ही कर दो जैसे पहले था।
तो इसमें क्या फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा, राइट। करंट कहाँ से कहाँ फ्लो होता है, ये पॉजिटिव है आपका और ये नेगेटिव है आपका। पहले मार्क कर लो यहाँ पे, this one is positive and this one is negative. Now if you can clearly see the direction of the voltage, right, तो करंट फ्लो होता है पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर। भैया ऐसे प्यार से लगा लो एरो इस पर, मैं लगा रहा हूँ अब यहाँ पे, देखो ये लग गया एरो, ठीक है, ये करंट का डायरेक्शन हो गया, ठीक है। अब डायरेक्शन तो कोई इंपॉर्टेंट चीज़ था नहीं, बस इससे ये समझ आ रहा है कि हाँ यार सर्किट में करंट जो है वो फ्लो कर रहा है। तो अगर इस सर्किट में करंट फ्लो कर रहा है तो इसके इर्द गिर्द मैं कुछ बनाऊं, सपोज करो मैं इसके इर्द गिर्द ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, इसके इर्द गिर्द, अ, let me, या राइट, तो ये जो सर्कल बनाया ना, ये सर्कल क्या है, this is the electric field. शुरू में तो सबको यही लगेगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड है, और है भी, ठीक है, तो लिख देता हूँ यहाँ पे मैं इलेक्ट्रिक फील्ड। मगर हुआ क्या, एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था ऑर्स्टेड, ठीक है, ठीक से प्रोनाउंस कर लेना, यही नाम है इनका, O E R S T E D, ठीक है। ये इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया। क्या एक्सपेरिमेंट किया, he took a compass near this electric field. अच्छा, इलेक्ट्रिक फील्ड हो चाहे मैग्नेटिक फील्ड हो, पहले तो ये समझ लो कि इनमें जाओगे ना, इनके अंदर जाओगे तो आपको फोर्स फील होगा। इवन अगर इनके सरफेस पे भी चले जाओगे तो भी क्या फील होगा, फोर्स फील होगा। वो फोर्स अट्रैक्टिव हो सकता है, वो फोर्स रिपल्सिव हो सकता है, वो बात की बात है, पर आपको फोर्स फील होगा। जब आपने सुना होगा कि बिजली के तार के पास जाते हैं तो तार जो है हमें खींच लेता है, अगर हाई वोल्टेज का होता है, खींचता थोड़ी है, वो फोर्स लगाता है अपनी ओर, ठीक है, अगर उसमें है पावर तब। आप ये मत कहना भैया चार्जर के पास गया मेरे को तो खींचा ही नहीं चार्जर ने, ऐसी बात नहीं है। I hope समझ गए होंगे कि इलेक्ट-, किसी के इलेक्ट्रिक फील्ड में जाने से भाई तार यहीं तक है लेकिन फील्ड इसका यहाँ ग्रीन वाली लाइन तक है, तो वहाँ पे आपको एक्सपीरियंस होगा फोर्स, ठीक है, फोर्स एक्सपीरियंस होगा। अब वापस मुद्दे पे आते हैं, यहाँ पे वो लेके आए इसके करीब मैग्नेट, ठीक है, तो मैग्न-, अ, कंपास लेके आए, ठीक है, तो एक कंपास ड्रॉ कर लो यार, यहाँ पे एक कंपास बनाते हैं, ये रहा अपना कंपास, ठीक है, इस कंपास में निडल भी बना देते हैं, तो प्रॉपर एक निडल बनाते हैं यहाँ पे, let me draw it, ये इसका निडल है, ठीक है, तो ये समझ गए ये कंपास है। अब जब कंपास इस, इसको करीब लेके आए ना, इस इलेक्ट्रिक फील्ड के करीब लेके आए, तो ये कंपास डिफ्लेक्ट कर रहा था, ये कर रहा था deflect, D E F L E C T, ये कर रहा था डिफ्लेक्ट। अब ये बहुत स्ट्रेंज बिहेवियर है, क्योंकि कंपास ना केवल और केवल मैग्नेट के आगे डिफ्लेक्ट करता है। अगर ऐसा कोई, ऐसा कोई मैग्नेट हो ना, ठीक है, कंपास उसके आगे डिफ्लेक्ट करता है, तो ये समझ नहीं आया। तो कईयों को तो लगा भाई कंपास खराब होगा जब ये डिफ्लेक्ट कर रहा है, ठीक है, कईयों को लगा नहीं नहीं सर्किट में प्रॉब्लम है, लेकिन बार बार क्रॉस चेक करने के बाद भी ना तो कंपास में कोई दिक्कत और ना ही सर्किट में भी कोई दिक्कत। तो इसका एक ही अर्थ है कि कहीं ना कहीं जरूर यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ साथ मैग्नेटिक फील्ड भी मौजूद है, ठीक है। तो अंत में ये बताया गया, अंत में ये समझा गया इस एक्सपेरिमेंट से कि जहां भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वहां पे होगा मैग्नेटिक फील्ड। इसको रीचेक करने के लिए इन्होंने इस सर्किट को कर दिया ब्रेक, ठीक है, यहां से कर दिया सर्किट ब्रेक, सर्किट को ओपन बना दिया। और अब की बार जब कंपास लेके जा रहे हैं ना तो डिफ्लेक्शन नहीं हो रहा।
तो ये, ये इसका जीता जाता जाता प्रूफ था कि करंट की मदद से, क्योंकि करंट होगा तभी इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, तो करंट की मदद से आप मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर सकते हो, ठीक है। ये कंपास बार बार डिफ्लेक्ट करता और अभी इस केस में कंपास डिफ्लेक्ट नहीं करेगा, ये एरो हिलेगा नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्योंकि करंट की सप्लाई आपने बंद कर दी, सप्लाई बंद करी, इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट बंद हो गया, ठीक है। ये ग्रीन वाली लाइन नहीं बनेगी, जब इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं बनेगा तो फिर मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनेगा। तो जहाँ पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वहाँ पे होगा मैग्नेटिक फील्ड। तो ये कंपास डिफ्लेक्ट कर रहा है किसकी मदद से, इलेक्ट्रिक फील्ड की मदद से। तो आप इसको ये कह सकते हो ना, अगर मैं इसको क्लियर करके लिखूँ कि भाई इलेक्ट्रिसिटी ने, इलेक्ट्रिसिटी ने मैग्नेटिज्म जनरेट कर दिया, ठीक है। आसान भाषा में देखा जाए तो इलेक्ट्रिक फील्ड ने मैग्नेटिक फील्ड जनरेट किया, तो आप इसी को कहते हो ELECTROMAGNETISM, E L E C T R O magnetism, ठीक है, जहां पे इलेक्ट्रिसिटी की मदद से आप मैग्नेटिज्म जनरेट कर रहे हो। तो I hope कि ये चीज़ समझ आ गया होगा। ये एक एक्सपेरिमेंट था ऑर्स्टेड का, ठीक है। इसके जो भी कॉन्सिक्वेंसेस थे, रिजल्ट्स थे, वो मैंने आपके सामने रख दिए हैं। अ, बस एक चीज़ का ध्यान रखना, करंट कैरिंग वायर होना चाहिए। You always took a current carrying wire while performing this, this experiment, ठीक है। अब इसके इफेक्ट जो है हम अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। तब तक ऑल द बेस्ट।